नमस्कार स्वागते आप सभी का तो एक बार फिर से हाजिर हुए हैं बड़ी ख़बर के साथ तो हिमाचल प्रदेश में भ्यंकर तबाही देखने को मिली है तो इसी के बीच हिमाचल के मंडी सांसद कंगना रनोत ने आजीवोगरे ब्यान दिया है क्या ख़बर रहने वाली ह आपके समक्ष जरूर साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश की ताज़ा ख़बनों को जाने के लिए क्रीपया चन को अभी सब्सक्राइब करें तो मंडी सांसद कंगना बोली हिमाचल नाने की सलाह मिली सोशल मीडिया पर लोग बोली आपदा का पै है कि उन्होंने प्रुभावित क्षेतरों के विधाईकों और डी सी से बात की उन्होंने मुझे विविन स्तानों पर रैड और और औरेंज अलट के कार्ण हिमाचल की यात्रा ना करने की सलाह दी कंगना के इस ब्यान पर सोशल मीडिया पर लोग तीखी प्रतिकरिया दे र सकती है तो भारा सरकार से कहिए कि पिछली आपदा का पैसा ही दे दू कंगना ने मीडिया को ये इंट्रिव्यू में कहा कि वो लोगों से मिलना चाहती थी उनका दर्द बांटना चाहती थी हमें बताया गया कि हालात ठीक नहीं है और बादल फटने की घटनाएं हो सकती है इसलिए उन्होंने प्रटकों से भी हिमाचल ना आने का नुरोद किया है तो ये रही बड़ी खबर की हिमाचल की मंडी सांसद कंगना रनोत ने हिमाचल प्रदेश में यापदा पर आजीव और गरीब ब्यान दिया है जिसके कान सोचल मीडिया पर इनकी खूब किरकरी हो रही है तो अभी के लिए ये रही बड़ी खबर तो प्रदेश की ताजा खबरों को जानने के लिए क्रीपया चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यावाद जय हिंद जय हिमाचल